गोली उसके सरपर लगी कारूबारी की मौके पर ही मौध हो गई ब्रतक चतिसगड की राजधानी रायपूर का रहने बारा था हुशंगाबाद तुलिस का कहना है कि कपिल ककड का होटल में अपने दोस्त हनी ओबरोई के साथ आई गनमन को लेकर विवाद हुआ मामला इतना बढ़ गया कि हनी के बॉडिगार्ड धर्मपाल ने शुराप के नशे में कपिल पर गोली चला दी हुशंगाबाद के SP ने बताया कि आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है दरसल दो दिन पहले ही 36 गड़ के अलग-अलग हिस्सों से 20 बाइकर्स की टीम पंचमणी इंटर्टेन्मेंट टूर पर आई थी बाइकर्स की टीम पंचमणी के चंपक होटल में रुकी थी खानी की टेबल पर ही कपिल ककड के साथ आरोपी हनी के बीच मामला बढ़ा वारदात के बाद भी बोडिगाड धर्मपाल मौके पर मौझूद रहा खटना की सुचना पाकर मौके पहुची पुलिस ने गनमैन और मरतक के दोस्त को वही गिरफतार कर लिया वारदात में इस्तिमाल पिस्चल को भी आरोपी के पास से बरामत कर लिया गया है कपिल ककड की गिंती 36 गड के रईस लोगों में की जाती थी पुलिस के मिताबिक मृतक कपिल ककड और आरोपी हनी ओबरॉय अच्छे दोस्त थे बाइक राइडर एसोसियेशन के 36 कलिवर राइडर की 20 बाइकर्स की टीम पंचमणी आए थी सभी बाइकर्स पंचमणी के नामी होटल चमपक में ठहरे थे रात को बाइकर्स पाटी कर रहे थे इस दुराण चमकर शरापी उसका मुख्य काम कंस्ट्रक्शन का है चतिसगर में दुर्ग और राजनांद गाउं की अधिकांश सड़के हनी ओबरॉय के पिता ने बनवाई है ओबरॉय कंस्ट्रक्शन का राजभर में काम चलता है इसमें आरोपी हनी पिता के साथ काम करता है उसे कॉलिज के टाइम से बाइक राइडिंग का शोख है आरोपी हनी के पास भी हाले डेविटसन नाम की बाइक है जिसकी कीमत करीब 20 से 28 लाग रुपए है इसे वो राइडिंग करता था कपिल ककडुर उसके परिवार का कटोरा ताला विस्थित पंजाबी कॉलोनी में बड़ा आलेशान बंगला और मार्केट कॉंप्लेक्स है टटोरा ताला में ही कपिल ककड का ककड भवन है कपिल के पिता आन्मी से रेटाइड है म्रतक रायपूर का बड़ा गल्ला कारोबारी था और परिवार का पूरा कारोबार खोदी समालता है साथ ही बाइक राइडिंग और महंगी गाडियों का हम एज हम एप पिंग से एंस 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 सभ्फरीब।